Prevalence and comorbidity. Now we will discuss कि जो पीका का प्रेवलेंस रेट है वो जनरल पॉपुलेशन में कितना है और इसके साथ साथ हम ये देखेंगे कि ऐसे कौन से डिसऑर्डर्स हैं जो कि पीका के साथ डेवलप होते हैं। सो so, जब हम प्रेवलेंस की बात करते हैं तो it is unclear in reference to the prevalence, ठीक है, कि जो जनरल पॉपुलेशन में पीका की प्रेवलेंस क्या है। इसकी रीज़न अगर हम समझने की कोशिश करें तो हम इस तरह समझ सकते हैं कि जैसे ये रिपोर्ट किया गया है कि जो आम तौर पर लोग अगर इस एक्टिविटी के अंदर इन्वॉल्व भी होते हैं तो वो इस चीज़ को रिपोर्ट नहीं करते। तो और जिस वक्त किसी किस्म की उनकी मेडिकल कंडीशन अगर एग्रीवेट हो जाए या डेवलप हो जाए तो वो जो है ट्रीटमेंट के लिए आते हैं। तो इस वजह से जो इसकी प्रेवलेंस है वो जनरल पॉपुलेशन के अंदर अनक्लियर है। इसके साथ साथ जो इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी है उसकी वजह से सर्टन टाइम कहा जाता है कि जो पीका है उसका प्रेवलेंस रेट जो है वो इंक्रीज़ हो सकता है, लेकिन वो सिर्फ उन बच्चों के अंदर जिनके अंदर इंटेलेक्चुअल डेफिसिट है। डेफिनेटली उसके वजह ये हो सकती है बिकॉज़ उनकी इंटेलेक्चुअल फंक्शनिंग लेवल जो है वो इफ़ेक्टेड होता है, कॉग्निशन जो उनकी होती है वो इफ़ेक्टेड होती है, तो might be they are unable to understand कि कौन सा फूड है और कौन सा सब्सटेंस है जिसके अंदर किसी किस्म की कोई भी न्यूट्रिशन वैल्यू नहीं है। तो इस वजह से हो सकता है कि उनमें प्रेवलेंस रेट थोड़ा ज़्यादा हो। Then we will talk about the comorbidity. तो यूजुअली ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर के जो बच्चे होते हैं उनके अंदर पीका देखने में आया है। इसी तरह इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी जिन बच्चों के अंदर प्रॉब्लम होता है उनमें भी पीका जो है वो देखने में आया है। ट्रिकोटिलोमीनिया, ऐसे बच्चे जो अपने बाल जो हैं वो बार बार अपनी उंगली के ऊपर लपेट के खींचते रहते हैं, उनके अंदर भी पीका जो है ऑब्ज़र्व किया गया है कि उन बच्चों के अंदर भी ये प्रॉब्लम आ सकता है। इसी तरह avoidant and restricted food intake disorder जो है, जिन बच्चों के साथ ये प्रॉब्लम होता है कि वो बहुत फूड्स जो हैं डिफरेंट टाइप्स के वो नहीं खाते या उनको अवॉइड करते हैं, तो उन बच्चों के अंदर भी पीका का प्रॉब्लम आ सकता है। तो ये वो प्रॉब्लम्स हैं जो कि आपने जब आपके सामने इन डिसऑर्डर्स के साथ बच्चे आएँ तो you need to be find out the pica, और अगर आपके पास पीका का कोई क्लाइंट आए तो आपको रूल आउट करना होता है कि इनमें से कोई डिसऑर्डर तो बच्चे के साथ प्रिवेल कर रहा है या नहीं कर रहा। Thank you.